नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। एक महीने में सभी ब्लॉक से हटा दिए जाएंगे BRP. Bihar के hostel, लॉज और कोचिंग संस्थानों पर पैनी नजर रखेगी Bihar police. Bihar में बाढ़ को लेकर जारी हुआ अलर्ट। Bihar में बढ़े कोरोना के मामले। दीपक हुड्डा आयरलैंड के खिलाफ बने योद्धा। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। एक महीने में सभी ब्लॉक से हटा दिए जाएंगे BRP. आज विधानसभा के मानसून सत्र का चौथा दिन है। वहीं आज सत्र के दौरान प्रखंड साधन सेवियों का मुद्दा उठाया गया। भाजपा विधायक अरुण शंकर प्रसाद ने ध्यानाकर्षण के माध्यम से यह सवाल उठाया। इस पर शिक्षा मंत्री ने जवाब दिया, जिसके तहत ही शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने ऐलान किया है कि इस महीने के भीतर सभी प्रखंडों से BRP को उनके मूल स्कूल में वापस कर दिया जाएगा। इसके साथ ही अगर उपयोगिता रहेगी तो तो ही BRP के पद पर नए लोग आएंगे। इस दौरान ही Bihar विधानसभा में भाजपा विधायक अरुण शंकर प्रसाद ने सदन में कहा है कि प्रखंड साधन सेवी सालों से प्रखंड में जमे हैं, इससे शिक्षा व्यवस्था पर असर पड़ रहा है। वो बिचौलियों की भूमिका में होते हैं। कमेटी की रिपोर्ट आने तक सभी प्रखंड साधन सेवियों का मूल विद्यालय में वापस किया जाए। Bihar में सातवें चरण का शिक्षक नियोजन होगा इस समय। मंगलवार को शिक्षा विभाग के सभागार में आयोजित एक कार्यक्रम में पूछे गए एक सवाल के जवाब में शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने एक बार फिर दोहराया कि छठे चरण की प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही सातवें चरण को शुरू किया जाएगा। इस दौरान ही उन्होंने बताया कि अतिथि शिक्षकों को नियमित शिक्षक योजना में भाग लेना चाहिए। उनके चयन के लिए मैं शुभकामना देता हूं। उल्लेखनीय है कि अभी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों के लिए छठे चरण की शिक्षक नियोजन प्रक्रिया चल रही है। इसके साथ ही शिक्षा विभाग ने सरकारी स्कूलों के नियोजित शिक्षकों की भांति ही राज्य के गैर सरकारी मान्यता प्राप्त अल्पसंख्यक माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षकों के वेतन में पंद्रह फीसदी का इजाफा करने का निर्णय लिया है। Bihar में बाढ़ को लेकर जारी हुआ अलर्ट। लगातार नेपाल के तराई इलाकों में हो रही बारिश के बाद से ही Bihar में भी बाढ़ की आशंका बढ़ने लगी है। बीते दिन हुई बारिश के बाद Bihar में बाढ़ की संभावना बढ़ गई है, क्योंकि नेपाल के तराई क्षेत्रों में लगातार बारिश के बाद पश्चिम चंपारण की गंडक नदी के जलस्तर में वृद्धि देखने को मिली है। आज सुबह सुबह वाल्मीकि गंडक बराज से एक लाख पचास हजार क्यूसेक से अधिक पानी का डिस्चार्ज किया गया। वाल्मीकि नगर के साथ ही नेपाल के तराई इलाके में फिलहाल बारिश जारी है, जिसके कारण ही नदी के जलस्तर में और ज्यादा वृद्धि देखी जा रही है, जिसको देखते हुए ही जल संसाधन विभाग में अधिकारियों को अलर्ट मोड पर रहने के लिए कहा गया है। इसके साथ ही सभी अधिकारियों को बांध और तटबंध की सुरक्षा को लेकर कड़े निर्देश जारी करने की बात कही गई है। Bihar आज सुबह से ही कई इलाकों में झमाझम बारिश देखने को मिली और मौसम खुशनुमा नजर आया। मानसून में पहली बार आज बरसात का एहसास, चिलचिलाती धूप और उमस भरी गर्मी से लोगों को राहत मिली है। Bihar के hostel, लॉज और कोचिंग संस्थानों पर पैनी नजर रखेगी Bihar police. Agneepath योजना के विरोध को देखते हुए सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों को विशेष अलर्ट पर बीते दिन से रख दिया गया है। इसको लेकर Bihar police के मुखिया डीजीपी संजीव कुमार सिंघल ने जारी दिशा निर्देश के अनुसार ही सभी जिलों के पुलिस अधीक्षक को निर्देश दिया है कि लॉज, हॉस्टल और कोचिंग संस्थानों से जुड़े इलाके में विशेष निगरानी की जाए। संभावित आंदोलनों और प्रदर्शन को देखते हुए सतर्क रहते हुए पुलिस बलों की आवश्यक प्रतिनियुक्ति की जाए। इस दौरान ही डीजीपी संजीव कुमार सिंघल ने सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों को निर्देश दिया कि छोटी छोटी घटनाओं पर भी नजर रखें ताकि किसी भी अनहोनी से बचा जा सके। Agneepath के खिलाफ विपक्ष ने किया विधानसभा अध्यक्ष के चैम्बर का घेराव। Bihar समेत देश के कई राज्यों में Agneepath योजना को लेकर काफी बवाल देखने को मिला था। हालांकि अब Bihar में छात्रों का आक्रोश तो शांत हो गया है, लेकिन अब यह मामला विधानसभा में जा पहुंचा है। जैसा कि आपको पता है कि इन दिनों Bihar में मानसून सत्र चल रहा है, ऐसे में विपक्षी दलों का गुस्सा भी अब दिखने लगा है। इसके बाद ही Bihar विधानमंडल के मानसून सत्र में Agneepath के खिलाफ विपक्ष का हंगामा लगातार चौथे दिन बुधवार को भी जारी रहा। राजद सहित सभी विपक्षी दलों के सदस्य बुधवार को विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा के चैम्बर के बाहर धरने पर बैठे दिखाई दिए, जहां पर ही सभी विपक्षी सदस्यों ने सेना भर्ती की Agneepath योजना के खिलाफ विरोध जताते हुए केंद्र और राज्य की एनडीए सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। इस दौरान ही विपक्षी सदस्यों ने विरोध जताते हुए कहा कि Agneepath के नाम पर मोदी सरकार देश के युवाओं का भविष्य बर्बाद कर रही है। यहाँ बनेगा Bihar का पहला स्थायी traffic park. Bihar का पहला स्थायी traffic park वीर कुंवर सिंह पार्क में बनने जा रहा है। इसको लेकर परिवहन विभाग ने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी कर दिया है। इसके अनुसार विभाग ने विशेषज्ञ एजेंसियों को आमंत्रण दिया है। ध्यान देने वाली बात यह है कि traffic park बनाने वाली एजेंसी को इसकी देखरेख करनी होगी। दस साल तक इसके संचालन का जिम्मा भी निर्माण एजेंसी को ही करना होगा। traffic park का निर्माण इस कदर होगा कि बड़े हो या बच्चे आसानी से यातायात नियमों के बारे में जानकारी हासिल कर सकेंगे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि traffic park उनचास सौ वर्ग फुट में बनेगा। इसके प्रवेश द्वार से ही यातायात नियमों की पूरी जानकारी मिलने लगेगी। इस तरह से इसका डिजाइन होगा। UP Bihar के इतने हजार अभ्यर्थी देंगे CHSL 2020 का स्किल टेस्ट। कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से आयोजित, आयोजित कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल 2020 परीक्षा के Tier Two में सफल अभ्यर्थियों का स्किल टेस्ट एक जुलाई को होने वाला है। इसमें UP Bihar के कई छात्र शामिल होने वाले हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि देश भर से अट्ठाईस हजार पाँच सौ सात अभ्यर्थी स्किल टेस्ट के लिए सफल घोषित किए गए हैं, जिनमें मध्य क्षेत्र के अधीन उत्तर प्रदेश और Bihar के नौ हजार एक सौ सैंतीस अभ्यर्थी शामिल है। इसको लेकर प्रयागराज, लखनऊ और कानपुर में दो दो, पटना में पांच, जबकि मेरठ और भागलपुर में एक एक केंद्र बनाए गए हैं। अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र वेबसाइट W W W dot S S C dash C R dot O R G पर अपलोड किए जा चुके हैं। सफल अभ्यर्थियों को टेस्ट से नब्बे मिनट पहले report करना है। प्रवेश द्वार टेस्ट से तीस मिनट पहले बंद हो जाएगा। स्मार्ट शहरों की रैंकिंग के बाद सरकार के दावों पर सवाल। Bihar को स्मार्ट बनाने में नीतीश सरकार जोर शोर से लगी हुई है, लेकिन स्मार्ट शहरों की रैंकिंग ने अब सरकार पर ही उंगली उठाने पर मजबूर कर दिया है। आलम कुछ यूं है कि सरकार के लाख दावों के बावजूद स्मार्ट शहरों की रियल टाइम रैंकिंग में पटना एक बार फिर से फिसड्डी साबित हो गया। बीते दिनों ही जारी किए गए रियल टाइम रैंकिंग में पटना जहां कुछ समय पहले चौवनवें पायदान पर था, वहीं इस बार अब पीछे जाकर बयासीवें स्थान पर पहुंच गया है। इतना ही नहीं, Bihar के घोषित चार स्मार्ट सिटी के लिस्ट में पटना सबसे नीचे है और पिछले साल की रैंकिंग से अट्ठाईस अंक नीचे चला गया है। ऐसे में एक बार फिर से सरकार के दावों पर सवाल उठना लाजमी है। दिल्ली से Bihar आने वाली ट्रेनें फुल। वैसे तो आमतौर पर Bihar आने वाली ट्रेनें तब फुल होती हैं जब कोई त्यौहार हो, लेकिन अब तो त्यौहार से कई महीने पहले ही Bihar से दिल्ली जाने वाली ट्रेनें फुल हो गई हैं। आलम यह है कि अधिकतर ट्रेनों में वेटिंग लिस्ट चार सौ से पाँच सौ तक पहुंच गया है और कुछ ट्रेनों में बुकिंग तक बंद हो गई है। रेलवे बोर्ड के अधिकारी के मुताबिक यात्री ट्रेन चलने की तारीख से एक सौ बीस दिन पहले बुकिंग करा सकते हैं। इस साल दिवाली का त्यौहार अक्टूबर महीने में है, मगर स्लीपर और एसी थ्री टियर क्लास में सभी बर्थ बुक हो चुके हैं। इससे दिवाली और छठ के त्यौहार पर लोगों को घर आने के लिए परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इन सब के बीच यात्रियों के पास अभी तत्काल कोटा के तहत टिकट बुक कराने का विकल्प रहेगा, मगर उसमें भी सीट के पीछे हजारों यात्री जद्दोजहद करते दिखेंगे। हालांकि रेलवे त्योहारों से पहले कुछ स्पेशल ट्रेन जरूर चला सकता है, इससे यात्रियों की दूसरी ट्रेनों में टिकट बुकिंग की सुविधा मिल सकेगी। Bihar में कहर बनकर टूट पड़ा है मानसून। Bihar में एक तरफ जहां लोग गर्मी से परेशान थे, तो वहीं दूसरी तरफ मानसून की बारिश ने सभी लोगों को गर्मी के इस मौसम में बड़ी राहत दी है, जिसके तहत ही Bihar के लगभग सभी जिलों में अब मानसून की एंट्री हो गई है। हालांकि जहां मानसून की यह बारिश कई लोगों को खुशियां दे रही है, तो वहीं दूसरी बीते मंगलवार को आकाशीय वज्रपात की चपेट में आने से 22 लोगों के लिए ये कहर बनकर आए, क्योंकि आकाशीय बिजली की चपेट में आने से इन लोगों की जान चली गई है, जिनमें सबसे ज्यादा जानें सारण में गई। यहां पर आकाशीय बिजली ने पांच लोगों की जान ली। वहीं भोजपुर में चार लोगों की ठनका गिरने की वजह से जान चली गई। इसके अलावा बक्सर, नवादा, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, अररिया और बांका जिले में भी वज्रपात की चपेट में आने से लोगों की जान गई है, जिसके बाद ही मौसम विभाग ने Bihar के अठारह जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। आज नागालैंड दौरे पर रवाना हुआ जदयू का शिष्टमंडल। जनता दल यूनाइटेड का एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल आज नागालैंड दौरे पर रवाना हो गया है। मिली जानकारी के अनुसार जनता दल यूनाइटेड का एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल उनतीस जून से एक जुलाई तक नागालैंड के दौरे पर रहेगा। इस शिष्टमंडल की अगुवाई जदयू अध्यक्ष ललन सिंह करेंगे। इसको लेकर जदयू की तरफ से जारी प्रेस विज्ञप्ति में बताया गया है कि लोकनायक जयप्रकाश नारायण का योगदान नागालैंड और वहां की जनता के प्रति बृहद था। ऐसे में वहां जेपी को विशेष श्रद्धा सुमन अर्पित करने हमारे नेता जा रहे हैं। आपको बता दें कि जदयू की तरफ से ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार अठारह में जेपी की एक सौ सोलहवीं जयंती के मौके पर नागालैंड में जेपी के स्मारक पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, जिसमें राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश मुख्य अतिथि थे। मानसून की पहली बारिश में ही डूब गया पटना। Bihar की नीतीश सरकार भले ही जल जमाव नहीं होने के दावे करती आई हो, लेकिन बारिश होने के साथ ही इन दावों की पोल खुल जाती है। Bihar में एक साथ दो हवाओं का सिस्टम सक्रिय होने के कारण अधिकांश जिलों में आज बारिश का मंजर देखने को मिला। फिर क्या था, पटना नगर निगम की पोल ही खुल गई। पटना में कई दिनों बाद तेज बारिश हुई। लोगों ने उमस भरी गर्मी से राहत तो जरूर महसूस की, लेकिन कई क्षेत्रों में जल जमाव की स्थिति उत्पन्न हो गई है, जिससे लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। राजधानी पटना की सड़कों पर बारिश का पानी जम गया। पटना सिटी के चौक शिकारपुर इलाके के सड़कों पर भी जल जमाव की स्थिति उत्पन्न हो गई। बारिश के पानी में चल रहे वाहन डूबते नजर आए। बख्तियारपुर पहुंचे सीएम नीतीश। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीती शाम ही पटना जिला अंतर्गत बख्तियारपुर के गंगा तट स्थित सीढ़ी घाट का स्थल निरीक्षण किया और वहां चल रहे विकास कार्यों का जायजा लिया। इस दौरान ही मुख्यमंत्री ने बख्तियारपुर एवं अथमलगोला प्रखंड के घोसवरी घाट, ठाकुरबाड़ी, सीढ़ी घाट, मुक्तिधाम घाट होते हुए रामनगर घाट तक पुरानी एवं मृत प्राय गंगा नदी की उपधारा को पुनर्जीवित और पुनर्स्थापित करने की योजना के तहत चल रहे कार्यों की प्रगति का जायजा लिया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ने तेरह जून को इस योजना का शुभारंभ किया था। इस दौरान मुख्यमंत्री ने सीढ़ी घाट से गंगा नदी के मुख्य धारा तक बनने वाले रास्ते के संबंध में अधिकारियों से विस्तृत जानकारी ली। वहीं सीढ़ी घाट स्थित मंदिर के पास बने प्राचीनतम एवं अद्वितीय मीठे पानी के कुएं का भी मुख्यमंत्री ने मुआयना किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि पहले इसी कुएं का पानी बख्तियारपुर के लिए लोग पिया करते थे। दीपक हुड्डा आयरलैंड के खिलाफ बने योद्धा। दीपक हुड्डा ने अपने करियर के पांचवें ही टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में सेंचुरी ठोककर दिखा दिया कि वो किसी भी जिम्मेदारी के लिए तैयार है। दीपक की ये तीसरी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल पारी थी और उन्होंने जिस तरह से तीसरे नंबर पर उतरकर आयरिश गेंदबाजों की बैंड बजाई है, उसके लिए उनकी जमकर तारीफ हो रही है। दीपक ने कहा है कि अगर उनके पास कोई विकल्प नहीं रह जाता तो ऐसे में खुद को योद्धा समझ लेना चाहिए। दीपक का मानना है कि जब उन्हें गेंदबाज के अनुकूल हालात में नई नई गेंद का सामना करने की ज़िम्मेदारी दी गई तो उन्होंने योद्धा की तरह रवैया अपनाया। दीपक के मुताबिक उनके पास टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करने की चुनौती का सामना करने के अलावा कोई और विकल्प नहीं था। Bihar में बढ़े कोरोना के मामले। Bihar में लगातार कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव जारी है। सिर्फ Bihar ही नहीं, देश भर में कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। राहत की बात यह है कि कोरोना के मामलों में लगातार वृद्धि देखी नहीं जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar की बात करें तो बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर दो सौ ग्यारह मामलों की पुष्टि हुई, जिसके बाद ही Bihar में एक्टिव मामलों की संख्या आठ सौ पचासी पर पहुंच गई है। वहीं अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अरवल में एक, बांका में आठ, भागलपुर में दस, दरभंगा में पांच, ईस्ट चंपारण में दो, गया में एक, जहानाबाद में दो, कैमूर में एक, कटिहार में एक, मधुबनी में पांच, मुंगेर में छह, मुजफ्फरपुर में तेरह, नालंदा में एक, पटना में एक सौ चौबीस, पूर्णिया में एक, रोहतास में ग्यारह, सहरसा में तीन, समस्तीपुर में एक, सारण में सिवान में एक, सुपौल में एक मामले की पुष्टि हुई। इसके साथ ही नौ ऐसे मरीजों की भी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है जो दूसरे राज्य के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख इकतीस हजार नौ सौ चौरानवे सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान अंठानवे मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है उनके नाम है लक्ष्मण कुमार, मिथुन कुमार पंडित, रंजीत मिश्रा, शंकर मुखिया, मोहम्मद अब्राहम आलम, रिंकी कुमार यादव, विद्यासागर यादव, मीरा कुमारी, विष्णु सिंह, अखिलेश यादव। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोरोना के बढ़ रहे मामलों को देखते हुए क्या सभी जिलों में मास्क को फिर से अनिवार्य कर देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।